गैज आज का हमरा टॉपिक है वेबसाइट पर पेड ट्रैफिक कैसे लाए तो गैज आपको कुछ इन्वेस्ट मेंड करके आप अपने वेबसाइट में ट्रैफिक को इनक्रीज कर सकते हैं और अगर आपका बिजनिस है तो भी गैज आप अपने विजनिस को इनक्रीज कर सकत तब जाके आप अपनी website पर unlimited traffic लेके आ सकते हैं तो पहला यहाँ पर search engine marketing यान की आप यहाँ पर google से, youtube से and bing से आप यहाँ पर ad को run कर सकते हैं आपने अगर google में आपका भी कोई चीज आप search करते हैं तो वहाँ पर आपने देखा हुआ कि ad करके आता है तो वो क्या होता गैज यहाँ पर ad होता है यानि की ad run करना होता है तब जाके गैज उनकी website या उनका जो article है वो top में सोगरती है तो आपको पता है गैज अगर कोई भी website google में top में दिखती है तो गैज वहाँ से उनको 70% गैज वहाँ पर traffic मिलता है तो आपको क्या करना गैज आप ad को run करके भी अपने article को google में top में ला सकते है और website पर ad लगाकर traffic generate करने के लिए कुछ keyword को target करना होता है आप keyword के लिए जितना ज़्यादा cpc ताई करेंगी उतना ही ज़्यादा आपकी website के first page पर आने की संभावना गैज बढ़ जाती है तो हमें कुछ keyword को target कर गैज गूगल के first face पर हमें यहाँ पर google ad run का हम यहाँ पर ला सकते हैं उसके बाद गैज यहाँ पर second social media marketing यानि जिसे हम सौट में कहते हैं smm तो हम यहाँ पर जैसे guys यहाँ पर आपका facebook हो गया instagram हो गया linkedin हो गया twitter हो गया kora हो गया इन पर guys हम यहाँ पर ad को run कर सकते हैं यानि कि आप अपने audience को location age gender इन सब के आदार पर guys आप यहाँ पर paid ad run कर सकते हैं आप उनको guys में जैसे आपको बता है कि location wise आप कर सकते हैं age wise आप से आप टार्गेट रग सकते हैं उसके बाद फेट पर धढ़ा तापका डिस्पलेएंड बैनर एड़ तो डिस्पले एड अगर आपके विजिनिस ओनर है तो वेबसाइड पर ट्रेफिक लाने के लिए आप display ad and banner ad याप पर यूज़ कर सकते हैं display and banner ad को अक्सर google ad की मदद से create किया जाता है जिसके तहब google उन सभी website पर आपके ads दिखाते हैं जिन पर आपके target client अक्सर visit करते हैं तो आपको क्या करना है हमें सिर्फ वहाँ पर target करना होता है तो उसके हिसाब से google ad आपके display ad होता है जो banner होता है उन website पर दिखाता है जिनको जहाँ पर जरुवत होती है उसके बाद आप फूर्थ नमबर बाद आपका landing page करें तो आप अपनी website में landing page कर सकते हैं उसके हिसाब से आप lead को generate कर सकते हैं आपको landing page में सारे कुछ दे के वहाँ पर उनको दिखा के google ad run करके वहाँ पर land किया जाता है और उसके बाद guys वहाँ से भी आप pay traffic को website पर वहाँ पर traffic ले सकते हैं उसके बाद guys यहाँ पर last step का influencer marketing में invest करें यानि कि guys जैसा आपको पता है influencer marketing में अक्सा influencer की मदद से आप अपनी business को promote किया जाता है आपने देखा होगा Instagram में आपने देखा होगा कि कापी सारे लोगों के ऐसे कुछ वीडियो जाती है जो किसी और की उतिया and वहाँ पर promotion करते हैं तो उससे भी guys आप अपने business को and traffic को guys ला सकते हैं आज guys मेरा आप लोगों को बता दिया कि कैसे आप अपनी website में paid traffic ले सकते हैं यानि कौन कौन से ऐसा method है जिनसे आप अपनी website traffic को increase कर सकते हैं तो guys अगर आपको अपनी website quickly traffic चाहिए तो आप यहाँ पर paid ad run के अपनी website में traffic को increase कर सकते हैं तो I hope कि guys आप लोगों के समझ में आगे होगा तो guys अगर आपका को ही डाउट होता है तो comment कर सकते हैं and guys हमें Instagram पर जाके भी आप message and follow कर सकते हैं और guys अगर आपको वीडियो फसंद आए तो इस वीडियो को like करना है चैनल को भी guys आप लोगों को subscribe करना है and guys फिर मिलेंगा में एक और next वीडियो में तब तक के लिए guys आप लोगों का अपने ध्यानकन है जैहिन वंदे मातरम